बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम FRIENDS, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel cooking and vlogging. I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक।
आज हम बनाएंगे मुंबई के फेमस डिश vada pav की recipe.
Restaurant style batata vada बनाने का मैं आपको बहुत ही परफेक्ट और आसान तरीका बताऊंगी और vada pav के साथ
साथ खाई जाने वाली खास चटनी की भी recipe आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी
और परफेक्ट बनकर रेडी होगी। recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और कमेंट्स ज़रूर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको और भी ऐसी टेस्टी डिशेस देखने को मिलती रहेंगी। और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। तो चलिए देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक किलो आलू और उसमें मैंने थोड़ा सा पानी डालकर इसे उबाल लिया है। पानी हमें बहुत ज़्यादा डालकर आलू को बॉईल नहीं करना होता है, थोड़े ही पानी में आप आलू को उबाल लें। और आलू को मैंने यहाँ पर छील लिया है और एक मैशर की मदद से मैं इसे मैश कर लूँगी।
और आलू को मैश करते हुए हमें इस बात का ध्यान रखना है कि आलू को हमें ग्रेटर से ग्रेट नहीं करना है, मैशर के हेल्प से या अपने हाथ के हेल्प से इसे मैश कर ले, क्योंकि वड़े में आलू के छोटे बड़े चंक्स जब मुंह में आते हैं तो वो अच्छे लगते हैं। और वड़े में डालने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है थोड़े से लहसुन, एक इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच हरी मिर्चें। मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अदरक के मैं छोटे छोटे टुकड़े करके और लहसुन और पाँच हरी मिर्चों को मिक्सी के जार में डालकर दरदरा सा पीस लूँगी।
और अब मैं बटाटे वड़े का तड़का तैयार कर लेती हूँ। तो तड़का तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने ली हूँ एक कढ़ाई और उसमें मैंने डाला है हाफ टेबल स्पून ऑयल। और ऑयल के गर्म होते ही मैंने उसमें डाल दी हूँ राई, थोड़ा सा ज़ीरा, थोड़ी सी हींग और थोड़े से कड़ी पत्ते को बारीक कट करके डाल दी हूँ। और इन्हें हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और इसके बाद मैं डालूँगी जो हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची को दरदरा सा पीस के रखा था, उसे ऑयल में डाल देंगे और इसे हम अच्छे से एक से डेढ़ मिनट के लिए पका लेंगे। और अब इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ी सी हल्दी। हल्दी मैंने बाद में इसलिए डाला है ताकि हल्दी जले नहीं। हल्दी बाद में डालेंगे तो हमारे बटाटे वड़े का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और अब हम हल्दी को ऑयल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ी सी बारीक कटे हुए हरे धनिया के पत्ते और इन सबको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसका सारा पानी ड्राई कर लेंगे, बिल्कुल सूखा सा हम इसे बना लेंगे। तो देखिए तड़के को ऑयल में फ्राई करते हुए अब ये तड़का बिल्कुल सूखा सा हो चुका है। अब इस तड़के को हम बटाटे में डाल देंगे। जो बटाटे को हमने मैश करके रखा है उस बटाटे में इस तड़के को हम डाल देंगे। इस तड़के में हम बटाटे को डालकर गर्म नहीं करेंगे। आलू को अगर हम कढ़ाई में डालकर गर्म करेंगे तो वो चिपचिपा सा बैटर बन जाएगा। और अब आलू में मैंने तड़के को डाल दिया है। और अब इस आलू में हम डालेंगे half teaspoon chaat masala powder, half teaspoon भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और वन टीस्पून हम डालेंगे काला नमक। वाइट नमक इसमें मैंने यूज़ नहीं किया है। और यहाँ पर मैंने डाला है आधा लेमन जूस। और इन सारी चीज़ों को डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अगर इस तरह से आप batata vada बनाएंगे तो आपका batata vada बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और परफेक्ट बनकर रेडी होगा। तो प्लीज़ आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपकी ये recipe कैसी बनी। और अब बटाटे वड़े को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पर मैंने इसका नमक भी टेस्ट किया है तो नमक बिल्कुल परफेक्ट निकला है। और अब मैं इसके छोटे-छोटे बॉल बना लूँगी। जितने बड़े आपको इसके वड़े बनाने हैं उतने बड़े इसके बॉल बनाकर रख लें।
तो ये देखिए मैंने सारे वड़े के बॉल बनाकर रख लिए हैं। अब हम इसका बैटर तैयार करते हैं। तो बैटर तैयार करने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है दो कप बेसन और उसमें मैंने वन टेबल स्पून मेथी डाल दी है, कसूरी मेथी। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून अजवाइन। अजवाइन को मैंने हाथों में क्रश करके डाल दी हूँ। यहाँ पर मैं half tea spoon red chilli powder भी डाल रही हूँ और इसमें मैं डालूँगी वन एंड हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। और अब इसमें मैं डालूँगी हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। और अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे मिक्स करने के बाद मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका बैटर तैयार कर लूँगी।
तो ये देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए मैंने इसका बैटर तैयार किया है। और ये बैटर हमें बिल्कुल भी पतला नहीं करना है, वरना वड़े में ये कोट अच्छे से नहीं होगा। तो ये देखिए अब ये हमारा बैटर भी बनकर रेडी हो चुका है। तो ये देखिए हमें इतना थिक बैटर तैयार करना है। इसका, इस वड़े का बैटर थिक होता है तभी वड़े पे अच्छे से कोट हो पाता है। तो यहाँ पर मैंने ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए। और batata vada फ्राई करते वक्त हमें इस बात का ध्यान रखना होता है कि ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए। और ऑयल अच्छा गर्म कर लेने के बाद फ्लेम को लो कर दें और फिर वड़े को बैटर में अच्छे से कोट करके उसे हम ऑयल में डाल देंगे। और अब इसे मैं चम्मच से अलट पलट कर अच्छे से फ्राई कर लूँगी और फ्राई करने के बाद इसे ऑयल से बाहर निकाल लूँगी।
और अब बटाटे वड़े को ऑयल से बाहर निकाल लेने के बाद ऑयल हमारा उस वक्त गर्म होता है तो इसी गर्म ऑयल में हम डाल देंगे हरी मिर्ची। हरी मिर्ची को डालकर बस हमें ढक्कन लगा देना है और ये बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगी। तो ये देखिए अब मिर्ची भी फ्राई हो चुकी है, इसे मैं ऑयल से बाहर निकाल लूँगी। तो ये देखिए हमारी फ्राई की हुई मिर्ची भी बनकर रेडी हो चुकी है। अब हम इस वड़े की खास चटनी को तैयार कर लेते हैं। तो वड़े की चटनी को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया एक मिक्सी जार और उसमें मैंने तीन हरी मिर्चें डाल दी हैं और इसमें मैंने डाल दिया है एक मुट्ठी हरी धनिया।
और मैं डालूंगी थोड़े से कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ता आप स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और इसमें मैं डालूंगी वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ टू टेबल स्पून दही और मैं डालूंगी आधा लेमन जूस। और अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ हाफ टी स्पून चाट मसाला पाउडर और वन टीस्पून डाल रही हूँ काला नमक। और वड़ा फ्राई करते वक्त जो बेसन बच गए थे उसके मैंने थोड़ी सी बूंदें फ्राई कर ली हैं और उसी बूंदी को मैं इस चटनी में डाल दूंगी। और ये देखिए मैंने इस चटनी को पीस लिया है और मैं इसे एक बाउल में निकाल लेती हूँ। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और थिक बनकर रेडी होती है। आप भी इस चटनी को ज़रूर ट्राई करें, आप इस चटनी के फ़ैन हो जाएंगे। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी चटनी बनकर रेडी होती है। तो ये देखिए मैंने वड़ा मिर्ची तो तैयार कर ली है। अब हम vada pav बनाते हैं।
तो ये देखें, यहाँ पर मैंने लिया है एक पाव और pav में हम चटनी लगा देंगे और चटनी लगाने के बाद एक वड़ा रख देंगे। हमारा vada pav बनकर रेडी हो चुका है। आप इसे लाल मसाला जो आता है वड़े pav का, उससे भी सर्व करें, उससे भी ये बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देखिए, हमारा टेस्टी टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस vada pav बनकर रेडी हो चुका है। इसे मैंने लाल चटनी, हरी चटनी और हरी मिर्ची के साथ सर्व किया है। और बारिश के मौसम में गरम-गरम vada pav खाने का तो मज़ा ही कुछ और है। तो आप फटाफट से इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपकी ये recipe कैसी बनी। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और नई recipe के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।